जय माता दी मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कुंभ राशि का कैसा रहेगा अगस्त का महीना। यदि आपकी कुंभ राशि है, कुंभ लग्न है या आपके नाम से कुंभ राशि बनती है तो आज का ये वीडियो आपके लिए है और वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। कैसा रहेगा कुंभ राशि का अगस्त का महीना? सेहत कैसी रहेगी अगस्त के महीने में? क्या कोई समस्या तो नहीं है? शिक्षा कैसी चलेगी? किसी प्रकार की कोई अड़चन, कोई परेशानी तो नहीं है? क्या लव लाइफ में कोई समस्या है? अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी? वैवाहिक जीवन खुशहाल होगा? नौकरी और व्यवसाय में किसी प्रकार की कोई समस्या तो नहीं है? मेरा प्रमोशन बहुत समय से रुका है, क्या मुझे प्रमोशन मिलेगा? मेरा व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा है, अगस्त में अच्छा चलेगा? कैसी रहेगी मेरी धन की और आर्थिक स्थिति? और कौन से वो उपाय हैं जो मुझे अगस्त के महीने में ज़रूर करने चाहिए? ये सभी प्रश्न कुंभ राशि वालों के मन में ज़रूर आते होंगे कि हमारा ये महीना जैसा गया पर अगला महीना अच्छा होना चाहिए और यदि कोई समस्या है तो हमें उसका उपाय भी पता होना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कैसा है आपका अगस्त का महीना। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आपकी गोचर स्थिति किस प्रकार से है, क्योंकि हमारे जीवन में जो भी घटनाएं घटती हैं गोचर के अनुरूप ही घटती हैं। तो आइए जानते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। गोचर स्थिति कुंभ राशि की किस प्रकार से है। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में गुरु गोचर कर रहे हैं, तृतीय भाव में मंगल और शनि गोचर कर रहे हैं, शुक्र पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, सूर्य छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, बुध सप्तम में गोचर कर रहे हैं, चंद्रमा अष्टम में गोचर कर रहे हैं, केतु नवम भाव में गोचर कर रहे हैं, शनि वक्री अवस्था में बारहवें घर में गोचर कर रहे हैं। गोचर स्थिति के अनुसार कैसा रहेगा आपका अगस्त का महीना? तो शुरू करते हैं लग्न से, यानी कि आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसी रहेगी अगस्त के महीने में। तो यहाँ लग्नेश बनते हैं शनि, जो वक्री अवस्था में बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको अगस्त के महीने में अपने स्वास्थ्य का विशेष तौर पर ध्यान रखना है, क्योंकि लग्नेश बारहवें घर में गोचर कर रहे हैं। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी आ सकती है, अचानक से सरदर्द हो सकता है, हड्डियों का दर्द हो सकता है, कमर व पैरों की समस्या हो सकती है, यहाँ तक कि हॉस्पिटलाइज होने की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। तो स्वास्थ्य का ध्यान रखें, खाने पीने का ध्यान रखें।
स्वास्थ्य को लेकर किसी प्रकार की कोई समस्या ना आए, उसके लिए आपको उपाय बताऊंगी, जो वीडियो के अंत में बताऊंगी। उपाय आप ज़रूर करिएगा। कैसी रहेगी शिक्षा अगस्त के महीने में? तो पंचम भाव से हम शिक्षा को देखते हैं। पंचम भाव के स्वामी सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में शिक्षा आपकी अच्छी रहेगी अगस्त के महीने में। पढ़ाई में मन लगेगा, खूब ध्यान लगेगा, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप अपनी पढ़ाई को करेंगे। और जो आपका अपने एक टारगेट है कि मुझे जीवन में कुछ करना है, उसके लिए आप मेहनत भी करेंगे। जो लोग बैंकिंग लाइन या government job, IAS, IPS, CA, CS की तैयारी कर रहे हैं, अगस्त का महीना आपके लिए बहुत अच्छा है। कोई एग्ज़ाम है आपका अगस्त के महीने में तो बहुत अच्छा जाएगा। कैसी रहेगी लव मैरिज अगस्त के महीने में? तो पंचम से ही हम लव मैरिज को भी देखते हैं। लव मैरिज के लिए पंचम भाव के स्वामी सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपकी लव रिलेशनशिप अच्छी चलेगी। एक दूसरे को केयर करेंगे, एक दूसरे का ध्यान रखेंगे, एक दूसरे को समझते हुए चलेंगे। अंडरस्टैंडिंग आपकी अगस्त के महीने में बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ तक कि अपने विवाह को लेकर भी विचार विमर्श करेंगे कि घर वालों से कब बात करनी चाहिए, किस तरीके से बात करनी चाहिए और शादी की प्लानिंग भी करेंगे। कैसा रहेगा आपका वैवाहिक जीवन अगस्त के महीने में? तो सप्तम भाव से देखेंगे हम वैवाहिक जीवन किस प्रकार से रहेगा। या सप्तम भाव के स्वामी बनते हैं सूर्य, जो छठे भाव में गोचर कर रहे हैं। थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा अगस्त के महीने में। सप्तम के स्वामी छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, तो वैवाहिक जीवन में आपको बहुत संभल कर चलना होगा, क्योंकि छोटी छोटी बातों पर आप दोनों की अनबन होगी। एक दूसरे के ऊपर शक करेंगे, छोटी छोटी बातों को लेकर झगड़ा करेंगे और ये झगड़ा बड़ा रूप भी ले सकता है। थोड़ा सा संभल कर चलें, गुस्से को कंट्रोल करके चलें, एक दूसरे को समझते हुए चलें तो अच्छा रहेगा आपका अगस्त का महीना। और यदि आप छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करेंगे तो ये लड़ाई झगड़ा बड़ा रूप ले लेगा, यहाँ तक कि डिवोर्स की स्थिति भी बन सकती है। तो वैवाहिक जीवन को लेकर आपको बहुत संभल कर चलना है अगस्त के महीने में। कैसी रहेगी आपकी नौकरी और कैसा रहेगा आपका व्यवसाय अगस्त के महीने में? तो यहाँ भाग्य के स्वामी पंचम में गोचर कर रहे हैं, कैरियर के स्वामी तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में भाग्य आपका पूर्ण रूप से साथ देगा, कैरियर आपका बहुत अच्छा चलेगा। बहुत समय से आपकी प्रमोशन रुकी हुई थी, प्रमोशन नहीं मिल पा रही थी, तो अगस्त में प्रमोशन मिलने के पूरे योग बन रहे हैं। बहुत समय से आप मनचाही नौकरी तलाश कर रहे थे, नौकरी तो कर रहे थे पर मनचाही नहीं थी, तो अगस्त के महीने में बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। आप व्यापार कर रहे हैं, अगस्त का महीना व्यापारियों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, आपको आपके व्यवसाय में लाभ होगा। जो लोग पार्टनरशिप में कार्य करने की सोच रहे थे कि हमें पार्टनरशिप में कोई कार्य करना है, तो अगस्त का महीना आपके लिए अच्छा है। किसी प्रकार की कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे थे, कोई कार्य इंपोर्ट एक्सपोर्ट का करने की सोच रहे थे, तो आप अगस्त के महीने में कर सकते हैं। अगस्त का महीना आपका अच्छा रहेगा। कैसी रहेगी धन की और आर्थिक स्थिति अगस्त के महीने में?
जहाँ भाग्य आपका अच्छा है, कैरियर आपका साथ दे रहा है, मेहनत करा रहा है पर साथ आपका पूरा दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में धन की और आर्थिक स्थिति आपकी अगस्त के महीने में अच्छी रहेगी, किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं रहेगी। अब वो महत्वपूर्ण उपाय जो आपको अगस्त के महीने में ज़रूर करने हैं, कौन से हैं? शनि मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनिश्चराय नमः मंत्र का सूर्यास्त के बाद आपको 108 बार जाप रोज करना है। हर शनिवार सूर्यास्त के बाद शनि मंदिर ज़रूर जाना है। सरसों का तेल, काले उड़द और काले तिल लेकर तीनों चीज़ें शनिदेव के चरणों में अर्पित करनी है और पीपल के पेड़ के नीचे एक दिया सरसों के तेल का, एक दिया देसी घी का रोज जलाना है। मंगलवार से शुरू करके हनुमान जी के आगे चमेली के तेल का दिया आपने रोज जलाना है और हनुमान जी से अपनी मंगल कामना की प्रार्थना करनी है। करिए ये उपाय, आपके जीवन में आ रही कोई भी तकलीफ, कोई भी परेशानी, कोई भी बाधा बहुत जल्द दूर हो जाएगी। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि कुंभ राशि का कैसा रहेगा अगस्त का महीना। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों व रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप ज़रूर पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी डेली अपडेट्स रहते हैं। डेली का राशिफल होता है, डेली का पंचांग होता है, बहुत यूज़फुल काम के टिप्स होते हैं। तो करिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।